चार-चार PhD की डिगरी थी और सारी डिगरी ओरिजिनल थी एक भी फरजी डिगरी नहीं थी परधान मंतरी की तरफ जिनको ने इतिहास लिखने का मौका मिला ने इतिहास पढ़ने का मौका मिला तो जब परधान मंतरी बन जाते हैं तो इतिहास का सेलेबस बदल कर सुचते हैं कि इतियास में अमर हो जाएंगे बाबा साब को मौका मिला तो उन्होंने कहा महिलाओं को उत्तरा अधिकार मिलेगा संपत्ति का अधिकार मिलेगा वोट का अधिकार मिलेगा काम के घंटे कम होंगे और उनको चाइल्ड केर लीव मेटन्टी लीव मिलेगी उनके पुर्खों को मौका मिला तो मनुश्मृति में लग दिया कि अगर आप मुख से पैदा होते हैं तो किसी के हत्या भी कर देंगे तो आपको कोई सजा नहीं मिलेगी कि इस दुनिया में करोनों लोग पैदा हुए और होते रहा इंसान बनके और सब बराबर फिर कुछ लोग पैदा हुए अब उनका दावा है कि वो मुख से पैदा हुए थे मुझे नहीं पता वो कैसे पैदा हुए थे लेकिन चुकि उनको अपने वो स्रेष्ट बताना था तो वो कहें कि हम ना हम अलग तरीकेश पैदा हुए कैसे हुए? मुखस सजायते ब्रामणद बाहुर नाम चत्रिया तो हम आपसे स्रेष्ट है और उससे उपर स्रेष्ट क्या बताया? कि हम इस धर्ती पर उसके अवतार है तो उन्होंने जातियां बना दी तो पहले जो लोग पैदा होते थे सब इनसान होते थे फिर जब जाती बन गई तो जाती में बढ़ कर कुछ लोग इनसान से भी उपर हो गए और धेर सारे लोगों को जातीयों में नीचे रखकर इनसान से भी बदतर बना दिया गए फिर इस देश में बिर्सा, भूले, अंबिटकर, परियार जैसे लोग पैदा हुए जिनोंने वापस इनसान को इनसान से बराबर बनाने के लिए भारत का संभिधान बना दिया और अब कोई इनसान बड़ा, कोई छोटा नही सब व्यक्ति का एक वोट, एक व्यक्ति और एक वोट की एक कीमत और इसलिए दुनिया में बहुत लोगों की जैन्ती मनाई जाती होगी लेकिन करूणों करूण लोग दुनिया भर में महीनों तक जितना बाबा साथ की जैनती मनाते हैं ऐसा दुनिया में दूसरा कोई मोजूद नहीं है जिसकी जैनती इतने शांचोकरते मराई जाते है और इसलिए मैं बाबा साहब को उस गीत से जोड़ कर कह रहा हूँ क्योंकि करुणों लोगों को धर्ती, अंबर, चांग, सितारे, नदी, परवत, पहाड सब था लेकिन फिर भी पानी पीने का अधिकार नहीं था उसी गीत में बताया कि बाबा साथ डक्तर अंबेटकर के संविधान और उनके संगर से पानी पीने मुख के सड़क पर चलने का हक मिला उन लोगों ने अपने सीने में डक्तर अंबेटकर को आज भी जंदा रखा है और हमेशा जब तक इस देश में कोई भी संविधान का आकरी पन्ना बचा होगा डक्तर अंबेटकर वहां लोगों के जहन में ऐसे ही जंदा रहे और इसलिए इतनी बड़ी तादात में लोगों की जैनती मनाई जाते है तो उस जैनती की आप सब को बढ़ाई महात्मा जोतिरो फूले जिसकी साजा जैनती आप मना रहे है बाबा साब को इस देश में कहा जाता है पहले तो आजादी के बाद गायब करने की कोशिश की गई अब गायब नहीं कर पाए तो बाबा साब को कहा कि यह केवल दलितों के नेता है तो कुछ होता है न सेलिबस से गायब कर दो तो लोग अंबेटर को भूल जाएंगे ड़्टर अंबेटर की किताब छुपी 1980 में और भारत का समिधान लागू हो गया तो 1950 में बाबा साब को भारत रहत मिला 1990 में तो बहुत सारे लोगों को यह भरं था कि जब बाबा साब की किताब नहीं छापेंगे तो लोग बाबा साब को भूल जाएंगे लेकिन गाउं के लोगों आपको पता होगा कुछ बीज ऐसे होते हैं ना उनकी ताकत इतनी होती है ति किसी बंजर जमीन में भी दाब दो वो धर्ती सफोड करके लहलाते हुए खड़े हो जाते हैं और अपना छाया अपना फल मानोता को अपने आप बाढ़ते रहते हैं और इसलिए मैं कह रहा हूँ डप्टर अंबेदकर क्यों हमार है डप्टर अंबेदकर वापस जब इस देश में लोटे तो तरजनों दिगरियां लेकर लोटे थी चार-चार पिएच डी की डिगरी थी और सारी डिगरी ओरिजिनल थी एक भी फर्जी डिगरी नहीं थी परधान Article मंतरी की तरई सारी ओरिजिनल डिगरी थी इतनी डिगरी हासिल की जिसे स्कूल से बाहर निकाल दिया कि पढ़ नहीं सकते उसने जब हाथ में कलम काईदे से पकड़ी तो सारी ओरिजिनल डिगरी हासिल की फिर भी जब इस देश में लोटे तो अधिकारी बनने के बाद भी चपरासी भाई ठेख कर देता है पीने का पानी धंग से नहीं दिया तो डिगरी कीमत से अगर कीमती होती तो बाबा साथ के साथ अफमान नहीं होता और पिछले दिनों अभी राजिनपाल गोतन साथ बैटे हुए है हम लोग एक कारिकम में वहां गए थे और मैं बार-बार उस कारिकम को याग करता हूँ सर उस यगे में लगा कि ऐसी कोई ताकत है सया जी बाद गुजरात बडोदरा में कि बाबा साथ जब इतना तेरसकार हुआ तो बाहर आकर के रोए बैठे वहां और चाहते तो इतनी डिगरी ते विदेश चले जाते आजकल तो सब पैसा लूट कर विदेश चले जा रहा है मोज मत्ती कर रहा है और चौकीदार सो रहा है लेकिन बाबा साहब इस देश में अपना अपमान सहने के बाद भी इतनी डिगरीयां थी कि विदेश में जाते तो बहुत बड़े उहदे पर होते आज भी यहां के लोग दिल से ड़के रम्बेटकर को एकसेप्ट नहीं कर पाए स्विकार नहीं कर पाए और दुनिया के कई विश्वद्यालियों में उनकी मूर्तियां लगे हुई है उन्हें सिंबल अप नॉलेज कहा जाता है लेकिन फिर भी ड़के रम्बेटकर विदेश नहीं गए और उस जगह पर संकल्प लेते हैं कि जब तक इस देश में जातिवात का खात्मा नहीं कर देते अपने लोगों को बराबरी का हक नहीं दिला देते तब तक चैन से नहीं बैटेंगे और वो संकल्प जगह थी और वहां से डप्टर अम्बेटकर ने पूरे जीवन जो काम किया उसने करूणों लोगों का जीवन बदल कर रख दिया इसलिए हम दप्टर अम्बेटकर को अमर रहने की बात करते हैं और डप्टर अम्बेटकर हो या महात्मा जोतिवाब फूले वो कोई एक व्यक्ति होते तो कुछ लोग याद करते कुछ दिन बाद भूल जाते लोग बाप दादा को भूल जाते कितने दिन को याद रखता है लेकिन यहां तो उल्डा हो रहा है साब पहले कम लोग याद करते थे डप्टर अम्बेटकर को और अब मैं देख रहा हूँ जितना इस देश में जितने बड़े अस्तर पर लाखों करोणों लोगों के साथ सड़क पर उतर कर जितना बड़ा अस्तर पर इंति अब बनाना शुरू आए इतना और कोई दूसरा नहीं है डप्टर अम्बेटकर को लगता है अब जादा वोग याद कर रहे और पड़े पामाने पर उनकी जहनती मना रहा है गुम हो गए वो लोग जो चाहते थे कि इनको सर्वस से अटा देंगी तो इगायब हो जाए तीन तरह के प्राड़ी होते हैं दुनिया में एक वो जो इतिहास लिखते हैं महत्मा फूले, तथा गदबुत बाबा साथ, डगदर अंबेकर, बिरसा, मुंडा, पिरियार और ऐसे जाने कितने लोग, उन्होंने इतिहास लिखा है इसलिए वो लोग दुनिया में अमर रहेंगे दूसरी कटेगरी उनकी होती है जो इतिहास पढ़ते हैं हम और आप अभी उस कटेगरी में हैं जो अपने पूर्खों के लिखे इतिहास को पढ़ रहें और तीसरी कटेगरी और एक लोगों की होती है जिनको ने इतिहास लिखने का मौका मिला ने इतिहास पढ़ने का मौका मिला तो जब परदान मंत्री बन जाते हैं आपका इतिहास से न जानने दियादे डक्तर अंबेटकर महत्माफूले पेरियार और तमाम लोगों ने इतिहास रचा है कैसे रचा इस देश के लोगों को बराबरी का हद दिलाकर रचा कैसे रचा इस देश में हर एक बच्चे बच्चीयों को उसके जेब में पैसा है कि नहीं है उसकी जाती कौन सी है उसका अधमजहब कौन सा है गाउं के हैं कि शहर के हैं ये सब भेद मिटा कर भारत का समिधान लागू कर दिया कि आपके बेटा बेटी को अच्छी सिच्चा मिले अच्छा रुजगार मिले और आप सोचो ना पुरवांचल के रहने वाले लोगों आप यहां दिल्ली में ठाट से यहां रहते हैं बुद्ध विहार बनवाया है और लोगों को 10 बजे रात तक की परमीसन मिलती है और ये लोग 4 बजे रात तक का परमीसन लेकर के यहां पर बाबा साब की जैनती मना रहे है ये आपका सम्मिधान की वजे से संभव हो पाया है अगर सम्मिधान नहीं होता तो ये मौका मिल पाता क्या ये सलिए डॉक्तर अंबेटकर की एहमियत है कि उन्होंने सब को बराबरी का मौका दे दिए और एक बात सोचो न इस देश में लोगों को उनको जब मौका मिला कलम और किताब पकड़ने का तो उन्होंने मनुष्वर्ती लेकर दे महिलाएं बजपन में पिता के अधिन जवानी में पती के अधिन और बुढ़ापे में पुत्र के अधिन रहेंगी बाबा साब को मौका मिला तो उन्होंने कहा महिलाओं को उत्तरा अधिकार मिलेगा संपत्ती का अधिकार मिलेगा वोट का अधिकार मिलेगा काम के घंटे कम होंगे और उनको चाइल्ड केर लीव में टेंटी लीव मिलेगी और भारत के समिधान में लिख कर चले गए कि महिला और पुरुष में कोई भेदभाव नहीं रहेगा सब बराबर रहेगा उनके पुर्खों को मौका मिला तो मनुश्मृति में लिख दिया कि अगर आप मुख से पैदा होते हैं तो किसी के हत्या भी कर देंगे तो आपको कोई सजा नहीं मिलेगे आप समझ रहें न मैं किसकी बात कर रहा हूँ समझदार को इशारा का भी जिस मंच पर मात्मा पूले और बाबा साब की बात हो उस पर इशारे में बात उन लोगों की कीजा जिन से आपकी लड़ाई है तो उनको मुका मिला तो उन्होंने ऐसा दस्तावेज बनाया कि वो हत्या भी कर दें तो कोई सजा नहीं और हमारे लोग अगर चीटी भी मार दें तो उनको बड़ी-बड़ी सजा मिलेगी बाबा साब को मौका मिला तो ये नहीं कहा कि अब हमारे लोग उपर होंगे और ये मुख से पैदा होने वालों का अधिकार छिन लो इनको रोट देने का अधिकार न देो अरे बाबा साब होने का मतलब समझो अपने लोगों को तो हग अधिकार दिया ही दिया उनको भी मौका दे दिया जिन्होंने बाबा साब के लोगों का हग अधिकार छिन लिया था लेकिन आज भी दक्तर अरंबेकर की जैनती वो लोग नहीं मना परते मैं तो आज भी एक शिकायत करता हूँ और बढ़ा ही दे रहा हूँ इस मन्च के आयोजगों को इन्होंने बार बार एक बात पर जिक्र किया है जोर दिया है कि हम लोग S.C.S.T. O.B.C. समाज के लोगों को जोर करके मन्च पर वक्ता भी बनाए जैनती भी साजा मना रहे हैं इनकी कमेटी में भी सारे लोग शामिल हैं यहां है बहुजा नेकता और यह है बाबा साब के सपनों का भारत जिसमें सब मिल करके रहेंगे और एक आज सुझाओ और आपको अगली बार जैनती मनाईए तो इस मंच पर महिलाओं की इतादाद पूरसों से ज़्यादा होनी चाहिए आदिवासी भी इसमें हो और पसमांदा समाज के भी लोगों कापति की बनाएगे सब को मिलाएए इसका चंज मत करिए उगाना नहीं चल रहा है न अब उसके बाद इस जयनती का मकसद क्या है इस जयनती मनाने का मकसद दो है मेरे हिसाब से इस जयनती मनाने का पहला मकसद यह है कि हम अपने इतिहास को जाने और तूसरा मकसद यह है कि जो सपना देखा था बाबा साब, फूले साब, पिर्यार साब ने उसके बारे में जाने कि वो पूरा हुआ क्या धूरा है ये जानना चाहिए कि नहीं जानना चाहिए अगर बाबा साथ के सपनों का भारत बन गया होता तो हमारा काम केवल जैनती मनाने से चल जाता है लेकिन अभी जैनती मनाने के बाद क्या करना है इस पर भी विचार करना है क्योंकि बाकी हमारे कुर के वक्ताओं ने बहुत शांदार बाते कह दी मैं उसको दोहराओंगा नहीं और यहां तो जागरुक समाज बैठा है इनको अब मैं समझाने कि मेरे बगल में जो बैठे हैं बाबु जी ये मानेवर कांशी राम साहब के साथ काम किये हैं अब उनके बगल में बैठ कर और उनके सामने कोई भाषण दे सके इतनी हिम्मत तो हमारी नहीं होती हम इनके बगल में हिम्मत लेते हैं कि मानेवर कांशी राम साहब के बारे में कांशी राम की नेक कमाई तूने सोती कौम जगाई वो ऐसा कौम जगा कर गए हैं हमें तो जगाने वालों को बस आगे बढ़ा देना है हिम्मत होसला बढ़ा कर तो कोई नहीं बात नहीं करने आया मैं बस थोड़ी से दो-चार बात करके दो-चार किस्सा सुना करके कि बेजहनती मनाना जरूरी है ताकि हिम्मत होसला मिले इन नौजवान लोग आये हुए बुजुर्ग लोगों के साथ खड़े होकर महिलाएं और बच्चे बच्चियां आये हुए है ये लोग जब इस जैनती से जाएंगे अगर पहली बार आएं तो घर जाकर अपने माता पिता से पूछेंगे कि ये किस की जैनती मनाई जाने और जब बाबा साथ की तस्वीर बाबा साथ फुले साथ के बारे में माता पिता से किस्सा पूछेंगे कौन थे ये और आप किस्सा बताएंगे तब समझे कि जैन्ती मनाने का मकस्द सफल होगा ताकि ये रोशनी आगे तक जलाए और आगे तक रोशनी उजाला फैलाए और बाबा साथ कैसा सपनों का भारत बना के तो जिसमें सब को सिछा मिले जिसमें सब को सब का अधिकार मिले कर्मकान डंदिंश्वास खतम हो और सब लोग मुखबत प्रेम से रहें सब लोग प्रेम से रहें कोई किसी से नभरत न करें लेकिन आज कौन सा भारत बनाया जा रहा है बाबा साथ के सबसे बड़े वारिस मानवरकांशी राम ने एक जुटता का संदेश देया था मंडल कमिशन लागो करो वरना कुरसी खाली करो मानवरकांशी राम 85% बहुजन की बात करते थे जिसमें SC, ST, OBC, Minority सारे लोग थे इसलिए मैं इसमंच से ये बात कह रहा हूँ कि डॉक्टर अंबेटकर को OBC घरों में भी अब ले जाने की जरूत है आदिवासी और जा रहे हैं ऐसा नहीं की नहीं जा रहे है खुब अच्छे से जा रहे है थोड़ा समय लगेगा वो कहते हैं न हम लोग बच्पन में किस्सा सुनते थे करत करत अभ्यास ते जडमत होत सुजान और रसरी आवत जातते सिल पर परत निसान हमें अभ्यास करना है हमें अपने लोगों को समझाना है जिस दिन हम आवो OBC समाज के लोगों को ये बात समझाएंगे कि डॉक्टर अम्मेडकर ने मंत्र मंडल से इस्तीभा दिया तो तीन बातों में से पहली बात हिंदू कोट बिल उसका लागू न किया जाना और दूसरी बात है OBC के लिए अनुच्छे 340 में जो कमिशन बनाना था ताकि OBC की गिनती हो और उनको गिनती के आधार पर आरक्षण मिले प्रतिनित मिले हिस्सेदारी मिले वो नकाम हुआ इसलिए डॉक्टर अंबेटकर ने कैबिनेट से इस्तिभा दे दिया ये बात जब तक OBC के घरगर बताएंगे दोनों बाहें खोल करके OBC एक दिन ऐसा आएगा डॉक्टर अंबेटकर को अपना मानना सुरू कर देंगे परणाम ले रहा हूं और उसके बारे में जब मैंने पढ़ा तो देखा कि इतिहास क्या है शिवदयाल सिंग्च चौरसिया शिवदयाल सिंग्च चौरसिया ने आद हिंदू सभा बनाई और जब कुछ मुखस से जायते ब्रामणा उनके पास गए उन्होंने कहा कि मैंने आद हिंदू सभा बनाई इसकी सदस्ता भी ले लिजिए तो उन्होंने कहा कि हम हिंदू थोड़े हैं हम तो आर यह हैं शिवदयाल सिंग्च चौरसिया ने कहा कि अब तक तो समझते थे कि तुम भी हिंदू हम भी हिंदू लेकिन जब तुम आर्य कहे रहे हो अपने को तो जाओ आज से हम भी हिंदू नहीं उन्होंने बैकवर्ड क्लासेज लीग डिप्रस क्लासेज लीग वैसा और्गनाईजेशन बनाया पेरियार लरी सिंग्यादो चंद्रिका परसाद जिग्यासू और शृद्याल सिंग चोरसि को यह बहुजन एकता जो हमारे पुर्खे बना के गए हैं वाई हमें तो वह इतिहास लोगों को पताना और बाबा साब डॉक्तर रंबेटकर ने उस जगह पर ओभी सी समाज के लिए बात कही थी जो उनके वारिस मानवर कांशी राम ने एक ही किताब लिखी अपने जीवन चमचा योग ना होता पढ़िएगा मजा आएगा और आजकल तो और उसे पढ़ा जाना चाहिए जिन्हें जवानी में चमचा गिरी की लत लग जाती है उनकी सारी उमर दलाली में गुजर जाती है मानवर कांशी राम ये बात कहके गए और उन्होंने कहा कि भाई जो हक अधिकार की बात में करे वो आपकी जाती हो करकर कि भी किसी के हाथ का चमचा है और उस किताब में वापस मानिवर कांशी राम ने ये बात दोहराई जो बाबा साथ ने 1948 में कही थी कि इस देश में आज में सबस्यादा हक्मारी OBC समाज के लोगों की हो रही है और अब मैं खुशी से ये बात साजा कर रहा हूँ इस साल के पहले तक बाबा साथ की जयनती किसी OBC सम्मेलन में मनाने के लिए मुझे नहीं बुलाया गया था OBC समाज के लोग अलग-अलग सम्मेलन करते हैं इस देश में लया को याद करते हैं जग्देव बाबू को याद करते हैं पेरियार को याद करते हैं और मैं कानपुर गया हूँ पेरियार ललाई सिंजादों के गाउं में लोग अपने पुर्खों को धिरदरे याद कर रहे हैं लेकिन एस साल एक नायाब चीज मेरे साथ हुई कि मैं जब 36 गड़ गया तो जब उन लोगों को पता चला कि मैं भिलाई में कारकम में आ रहा हूँ तो मेरे पास फोन आया कि भाई आज तक दलित समाज के लोग वहाँ पर अमबिटकर जैनती मनाते हैं और आपको बुला कर सम्मानित करते हैं मैंने भी का हाँ भाई इस देश में जितना जागरू कि इस देश का दलित समाज है शिडिल का समाज है इसका आधा जागरू को जब बाकी समाज हो जाए तो ये देश सोने की चिडिया बनने से नहीं रहेगा तुछे और तब उन लोगा ने कहा कि आपकी बातें सुनते हुए हम OBC समाज के लोग और सारा OBC मल करके बाबा साथ डक्टर अंबेकर की जैनती मना रहा है और उसमें आपको वक्ता बना कर बुला रहा है मैं अपना पहले वाला कारिकम छोड़ करके पहले वो OBC समाज के कारकम में गया और वहाँ बाबा साथ की जैनती मनाने वोगों को सलाम करके आया हूँ यह भारत बदल रहा है भाईयों बस कुछ दिन की और बात है हम लोगों को यह चुट करने में काम्याब हो जाएंगे बदलाव आ रहा है बस चिढ़ाना नहीं है किसी को अगर हम अपने लोगों को चिढ़ाएंगे ताना मारेंगे तो वो सुधरेगा हमसे छिटक जाएगा जैसे आज कल कई लोग कुछ कहते हैं के भाई जोर से वो जैभीम बोलते हैं और हाथ में कलावा भी बानते हैं अब मालो आप उसको चढ़ा दोगे और कैची ले घुमोगे आभी कलावा काटो नहीं तो बाबा साब के सच्चे वारिस नहीं हो मालो दबाव में काट लेगा अभी मन से तो वो गया नहीं है डर ना बाहर जाके दूट हो कलावा बानत लेगा आप क्या करेंगे और अगली बार आपके कारिकम में नहीं आएगा बाबा साब भी किसी के कैची लेकर नहीं घुमे बाबा साब ने लिखा पढ़ा बोला और घरगर लोगों को समझाया बाबा साब को भी पता था जिस दिन मेरे मिशन मूमेंट और किताबें लोगों के पास पहुचने लगेंगी बिना जगाए उनका समाज धिर धिर जागने लगेगा और मैं वैसा भारत आज देख रहा हूँ कि बाबा साब को पढ़ते हुए लड़ने के हिमत लोगों में आ रही है हमें बस थोड़ा सा धैर समबाद करना है बाबा साब के खिलाप भी तो उन्हें के जाती के लोगों को खड़ा कर दिया गया था आगरा में सम्मेलन किया था लोगों ने कि बाबा साब हमारे निता नहीं है फिर भी बाबा साब ने कहा कि भाई आज ये समाज भी नहीं जाग रहा है एक दिन आएगा वो जागेगा हमें प्रेम से समवाद करना है लोगों को समझाना है और समझाने में थोड़ी सी नाप छोटी करिए दिल बढ़ा करिए लोगों को समझाईए जोड़िए कोई अगर आपकी बात एक बार नहीं मानता है दो बार समझाईए तीसरी बार बताईए आज कलब ये मंच से सोबा तो नहीं देता लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ क्योंकि जिसको आप दुश्मन मानते हो उसके काम करने की शैली देखिए एक आरेसेस का आदमी जाती देखकर पता है कि ये हमारा वोटर नहीं है ये कोई अमबिटकर को मानने वाला कोई भूले को मानने वाला कोई इस पाइटी को कोई इस पाइटी को वोट देने वाला हमारा आगमी नहीं है फिर भी वो आपके घर में आता है और आप कहेंगा ये बाहर जाओ तुमारा काम नहीं फिर पर कहेगा आरे नहीं, बस आपके घर एक इलास पानी पीने के लिए हम आये गाई, वो आपको दूदकारने के बाद भाई साब एक इलास पानी पिला देजिए, और ऐसा मीठा जहर घोलेगा, कि अगली बार आपको पानी पिलाने किसी और तालाप की किनारे लेंगे चला तो हमारा काम तो जोड़ने का है उनका काम आसान है हमारा काम मुश्किल है फिर भी हमारा काम आसान क्यों है क्योंकि हमारी आबादी इतनी है कि बताओ अगर इस देश में 90% लोगों में से 45% लोग भी जागरुख हो जाएं तो इस देश के सबसे बड़ी कुर्सी पर कौन बैठेगा जिसे आप तैं करेंगे क्योंकि 31% वोट पाकर के तो लोग प्रधान मंत्री बने बैठे़े हैं और प्रधान मंत्री बने बैठे हैं दिल में गोट से गोलवल कर हैट गवार और 14 अप्रेल को बाबा साथ की मूर्ती पर माला पहना रहे हैं वो भी जो दिल में गुड से गुलवल को हेटगवार को लगते हैं और दोनों हाथ भला कर बोलते हैं अभी सर्म देख रहा था 21 अप्रेल को इस देश के प्रधान मंत्री ने अपने ट्विटर हैंडिल पर लिखा और भाशर दिया इस देश के प्रधान मंत्री ने भाशर दिया कि दुनिया में कोई भी समस्या ऐसी नहीं है जिसका जवाब गौतम बुद्द दे के न गए हूँ बड़ा खुशी हुई मुझे भी उन्होंने कहा कि दुनिया को इंसानियत का पाठ अगर किसी ने पढ़ाया तो उनका नाम ता तदागत गौतम बुद्द और थोड़ी ही देर बाद उनका पुराना ट्विट देख रहा हूँ तो उसमें देख रहा है अमेरिका में जाके भाषर दिये कि मैं युद्द के देश से नहीं बुद्द के देश से आया हूँ और जब भारत में देख रहा हूँ तो बुद्द के मानने वालों के खिलाब युद्द छेड़े हुए हैं ऐसे लोगों के आप सामने लड़ाई लड़ना है एक चेहरे पर कई चेहरा है भाई जब तक गुजरात के मुख्यमंत्री थे कभी अपनी जाती नहीं बताई न और जब प्रदान मंत्री बनना हुआ तो दोनों हाथ फैला के का मैं वो भी सी मा का बेटा हूँ 25 साल भीख मांग के मैंने जीवन जिया है मैं तो स्कूल कॉलेज का मुह ही नहीं देखा हूँ भीख मांगने वाली बात पर सुमित भाई ने भी बड़ी शांदार बात है उनके लोग भीख मांगने को भी गौरवानुवित करने वाली बात कहते हैं और हमारे लोग सबसे महत्पुन बात क्या कहते हैं श्रम करके जीवन जीने की बात करते हैं मेहनत करके जीवन जीने की बात करते हैं चाहे वो कबीर हो चाहे रंदास हो गुरुनानक हो पल्टु दादु भीका बुलेशा बाबा फरीद हो जोतिवा फूले हो पेरियार हो या बाबा साथ डप्तर अरंबेट कर मेहनत करके खाने क के बात करते हैं और इसे लिए हमारे या एक शब्द दिया गया है श्रम जीवी 90% कमेरा लोग है और 10% लुटे रहा है जिनके लिए शब्द दिया गया पर जीवी 90% लोगों का पैसा यह पर जीवी लोग लूट के जा रहे हैं यह हैं मेटकर के सपनों का भारत जिसमें हमको वापस अपना पैसा लेना है और पैसा कहां कहां से ले जा रहे हैं सवगंद मुझे इस मिटी की मदेश नहीं पिकने दूँगा या देख नहीं कुछ बात तो कंटेंपररी आज की करनी जरूरी है कि नहीं पता चला आप जैनती मना के गए और वोट वो लेके गया वो बेच रहे हैं भारत को मैं चैन से कैसे सो जाओं सौगंद मुझे इस मिटी की मैं देश नहीं पिकने दूँगा समझ गए ना मैं रेल में चाय बेचा हूँ चाय बेचते हुए उसे किसी नहीं देखा रेल बेचते हुए पूरा देश देख रहा है फिर भी उसके भक्त करते हैं कि कहां कुछ बेच रहा है रेल बेच दया, रेलवे में आज भी सबसे ज़्यादा कर्मचारी आपके समाज के हमारे समाज के हैं, रेलवे क्यों सबसे पहले बेची गई इसके शरयन्त को समझ के हैं?